हेलो बच्चों, मैं शांक आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Shashank study circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं class 10 की एक और वीडियो को लेकर, जिसमें कि आज हम एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 14, 15, 16 और 17 यानी आपकी जो लास्ट चार क्वेश्चन है उसका हम सोल्यूशन क्या है इस वीडियो में हम करेंगे। तो वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये बिल्कुल मुफ्त भी है और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 कहता है कि किसी त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, ए बी सी क्या है, शीर्ष है, जो कि आपको फिगर दिया हुआ है, ठीक है, क्वेश्चन में कहता है ए से बी सी पर क्या है एक लंब डाला गया। कहता है बी सी को बिंदु डी पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करता है कि डी बी, डी बी यानी इसका जो मान है वो क्या है, ये जो सी डी है इसका तिगुना है, यानी ये तीन गुना है सी डी का, ठीक है। तो सिद्ध करें कि टू ए बी का स्क्वायर, टू ए बी का स्क्वायर बराबर टू ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है, इतना आपको सिद्ध करना है। तो सबसे पहले जो प्रश्न में दिया है उसको क्या करेंगे हम लिखेंगे, ठीक है, जो दिया है उसको लिखेंगे। दिया है, क्या दिया है कि ए बी सी क्या है, एक त्रिभुज है। क्या है, एक त्रिभुज है। इतना क्या है आपके प्रश्न में तो त्रिभुज ही दिया ना, जिसमें क्या है, कहता है कि जिसमें क्या दिया है कि जो ए सॉरी जिसमें दिया है कि ए डी क्या है, ए डी जो है लंब है बी सी पर, जिसमें क्या है कि ए डी क्या है, लंब है बी सी पे। नाम नहीं दिया, ए से क्या था बी सी पर लंब, तो हमने क्या इसका नाम ले लिया, ठीक है। ए डी का, ए डी क्या है, बी सी पर लंब है, तथा साथ में कुछ और भी जो बातें जो दी गई है उसको भी क्या करना है, हमको लिखना है ना। दिया क्या कि डी बी जो है बराबर है थ्री सी डी, यानी डी बी का जो मान है वो क्या है, सी डी का तीन गुना है, जो कि आपके यहाँ प्रश्न में भी क्या है साफ साफ दे दिया है। और यदि हम इस प्रश्न में हम ध्यान से देखें तो कहता है बारी आती है, कुछ तो और दिया नहीं है, सिद्ध करने की बारी आती है, तो लिखेंगे सिद्ध करना है, क्या है, सिद्ध करना है। अब सिद्ध करना है तो उसको भी तो लिखना है ना, तो क्या सिद्ध करना है कि टू ए बी का जो स्क्वायर है वो बराबर है किसके, टू ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है, इतना ही क्या है बराबर है, ठीक है। चलिए अब क्या है, प्रमाण की जरूरत है। हमने तो प्रश्न का जो भी पार्ट था, प्रश्न का काम हमारा अब खत्म हो गया, समझिए प्रश्न तो सारा हमने उतार ही दिया, बस काम है हमारा फिगर जो हमने लिखा है, ठीक है, बस हमें उतने का ही काम है।
चलिए तो प्रमाण में यदि हम चलें तो सबसे पहले जो दिया है क्या कि सी डी का जो मान है, ठीक है, यानी सी डी, सबसे पहले हम सी डी ज्ञात करते हैं। तो सी डी का मान कैसे निकालेंगे हम? सी डी का मान हो जाएगा क्या कि पूरा बी सी, क्या है, पूरा बी सी में यदि हम बी डी घटा दें, बी डी घटा दें या डी बी घटा दें, कोई दिक्कत नहीं है। आप प्रश्न में आपका डी बी दिया है तो आप इसको बी डी भी क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। इतना आप क्या करेंगे, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो सी डी बराबर बी सी माइनस, देखिए डी बी का मान थ्री सी डी दिया है, यानी डी बी आया हमने क्या बताया, इसको अगर बी डी कर दें तो बी डी बराबर क्या हो जाएगा, थ्री सी डी, क्या हो जाएगा, थ्री सी डी, और ये घटाव में इधर लाएंगे जुटेगा ना, तो three C D plus three C D बराबर बी सी, यानी कह सकते हैं कि बी सी बराबर क्या, फोर सी डी, ठीक है। और क्या हो जाएगा कि यदि हम फोर को इधर ले आए तो क्या हो जाएगा, सी डी बराबर बी सी बटा फोर, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा समीकरण एक, इसको बना लेते हैं, ठीक है। पुनः चलते हैं, पुनः हम चलेंगे कि यदि हम ऐसे लिखें कि डी बी का मान जो है three C D, sorry three C D है, तो क्या है, दिया है, इतना क्या है, दिया है। चलिए तो यदि हम यहाँ डी बी, ठीक है, डी बी बराबर, यहाँ देखिए सी डी का मान अभी जस्ट क्या आया है, बी सी, तो थ्री इंटू सी डी का मान बी सी बटा चार, ठीक है, हो जाएगा। चलिए इसको मान लेते हैं हम समीकरण दो। यहाँ क्या है, सी डी और क्या है, डी बी, सी डी और डी बी, इन दोनों का बारी बारी से मान क्या है हमारा आ गया, सी डी का ही मान आ गया और डी बी का ही मान या बी डी का मान हमारा आ गया। चलिए अब हम चलते हैं समकोण त्रिभुज ए सी डी में, समकोण त्रिभुज ए सी डी में, समकोण त्रिभुज ए सी डी इस पार्ट में लगाते हैं क्या, पाइथागोरस। जहां भी समकोण त्रिभुज की बात आती है वहां पर क्या लगता है, पाइथागोरस प्रमेय लगाना जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ हम चाहिए तो कर्ण क्या दिख रहा है आपको, ए सी, जो सबसे बड़ी भुजा क्या दिख रही है, ए सी। ए सी का मान क्या, बाकी दो भुजाओं के योग के बराबर, तो बाकी दो भुजा क्या है, लंब क्या है, ए डी का स्क्वायर, आधार क्या दिख रहा है, सी डी का स्क्वायर, ठीक है। इतना क्या है हमें दिख रहा है। तो देखिए हमको यहाँ निकालना क्या है, ए डी निकालना है ना, लंब पता रहेगा तब ना, तो ए डी का मान साइड करते हैं, बराबर क्या हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर, ठीक है। इसको मान लेते हैं समीकरण तीन, क्या मान लेते हैं इसको, समीकरण तीन मान लेते हैं। चलिए अब जस्ट हम उसके नीचे चलेंगे तो लिखेंगे कि समकोण त्रिभुज क्या है, समकोण त्रिभुज ए बी डी में, क्या ए बी डी में, तो ये भी क्या है कि समकोण त्रिभुज है, तो यहाँ भी हम क्या लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। चलिए ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय हमको यहाँ भी लगाना है। चलिए यहाँ आप क्या करेंगे, वही फिगर हम बना लेते हैं, ठीक है, वही फिगर क्या है सेम हम यहाँ पर भी बना लेंगे। चलिए ए था, ये बी है, सी है और ये सॉरी ये सी है, ये बी है और ये डी है, ठीक है। ये फिगर क्या ऊपर भी था ना, तो ये फिगर हमने जस्ट क्या है यहाँ भी बना लिया। तो चलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब चल रहे हैं हम त्रिभुज ए बी डी, यानी इस त्रिभुज का तो हमने निकाल लिया था, इस त्रिभुज में हम चल रहे हैं। तो यहाँ कर्ण आपका क्या दिख रहा है, ए बी का स्क्वायर, तो बराबर क्या लंब क्या है ए डी का स्क्वायर प्लस क्या है बी डी का स्क्वायर, आधार है ना इसका बी डी। चलिए तो ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का मान आप देखें कि जस्ट हमने ऊपर निकाला है, है ना, ए सी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर। तो यहाँ हम क्या करेंगे, वही चीज़ लिख देंगे, क्या ए सी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर, ठीक है। चलिए तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर, देखिए ए सी का तो कुछ मान निकला नहीं है तो ए सी का मान ए सी का स्क्वायर ही छोड़ देंगे, और सी डी का मान आप ध्यान दें तो सी डी का मान हमने जस्ट ऊपर निकाल चुके हैं, क्या निकाल चुके हैं, बी सी बटा बी सी, सॉरी यहाँ देख सकते हैं इसका मान सी डी का मान क्या है, बी सी बाई फोर है, तो यहाँ लिख देंगे बी सी बाई फोर का होल स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर है तो स्क्वायर माइनस बी डी। बात आती है बी डी की, तो बी डी की मान आप देखिएगा ऊपर तो आप निकाल चुके हैं बी डी का मान, या बी डी का मान था या इसको डी बी, ठीक है, बी डी का मान या डी बी का मान लिख सकते हैं। तो डी बी का मान क्या था, थ्री बी सी बटा फोर, स्क्वायर है तो होल का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर माइनस बी सी का स्क्वायर, तो बी सी का स्क्वायर चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नाइन, बी सी का स्क्वायर चार का स्क्वायर सोलह, चल तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर। अब देखिए नीचे क्या है इसका निकलेगा एलसीएम, तो यहाँ क्या हो जाएगा सोलह है तो भाई कुछ तो घटेगा नहीं, तो बी सी का square minus nine B C का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ क्या लिखेंगे ए बी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर, यहाँ चलिए यहाँ क्या है, सॉरी यहाँ पर प्लस है ना, तो प्लस लिखेंगे। नौ में से एक बी सी चला गया, कितना बच गया आठ, प्लस बचेगा ना आठ बी सी का स्क्वायर बटा सोलह।
ये हो जाएगा। चलिए यहाँ क्या है, ये दो बार में कटेगा, आठ दूनी सोलह हो गया। चलिए तो यहाँ क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर बराबर दो तो जाएगा, इसमें भी गुना होगा, अगर एलसीएम वगैरह करें तो टू ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ये दो जो नीचे ऐसे बचेगा, ये दो क्या है इधर चला जाएगा, यानी हो जाएगा टू ए बी का स्क्वायर बराबर टू ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। यही चीज़ आपको क्या करना था, प्रूव्ड करना था। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर चौदह का सोल्यूशन। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखें तो कहता है किसी समबाहु त्रिभुज, क्या एक समबाहु त्रिभुज हमने बना लिया, जिस कहता है जिसकी भुजा बीसी पर बिंदु डी, बिंदु डी डाला गया है, ठीक है, इस प्रकार स्थित है कि जो बीडी का मान है, ठीक है जी, इस बीडी का मान इस बीसी का तिहाई है, यानी एक तिहाई है। देखिए बीसी का मान इसलिए हमने क्या एक फिगर ऐसा बना लिया। साथ में हमने क्या किया कि एन एक लंब खींचा, आगे हम प्रश्न में देखिए इसको भी हम लिखेंगे, पहले फिगर हमने पहले ही बना चुके हैं, ठीक है, तो फिगर बना लिया ताकि आपको समझाने में थोड़ी आसानी हो, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लिखे हैं कि क्या है दिया है। अब जो दिया है उसको क्या है लिखना जरूरी है। दिया है क्या दिया है कि ए बी सी क्या है कि एक समबाहु त्रिभुज है। क्या है ए बी सी क्या है एक समबाहु त्रिभुज, क्योंकि प्रश्न में क्या है कि कहता है कि ये क्या है समबाहु त्रिभुज है, जिसमें क्या है साथ में दिया है कि जिसमें क्या है कि बी डी का जो मान है वो क्या है तिहाई है किसका, बी सी का, ठीक है, इतना क्या है आपका दिया है। अब क्या करना है, जो सिद्ध करना है उसको हम लिखेंगे। क्या है सिद्ध करना है, और जो सिद्ध करना है उसको लिखेंगे। सिद्ध क्या करना है कि नाइन ए डी का जो स्क्वायर है वो बराबर है किसके, सेवन ए बी का स्क्वायर। अब क्या है कि हम रचना खींचेंगे। रचना क्या खींचेंगे कि आधा आधा कर लें तो यहाँ फिगर क्या दो पार्ट में बढ़ जाएगा। रचना हम क्या लिखेंगे कि एन लंब बी सी खींचा। देखिए यहाँ पर हमने एन लंब खींचा था ना बी सी पर, तो क्या है यही चीज हमने क्या है कि पहले ही हमने फिगर बना लिया। अब चलिए प्रमाण की ओर चलते हैं। प्रमाण देंगे कुछ, क्योंकि बगैर प्रमाण की क्या है कि आपका ये जो मैथ्स है वो क्या है सही नहीं कहलाएगा। चलिए प्रमाण हम देंगे क्या कि हम जानते हैं कि दिया हुआ है कि बी डी का जो मान है एक बटा थ्री बी सी है, यानी ये क्या है आपका दिया हुआ है, या ठीक है, इसको मान लेते हैं हम समीकरण एक, ठीक है, इसको मान लेते हैं क्या समीकरण एक मान लेते हैं। साथ में हम ये जानते हैं कि बी एन का जो मान है आधा है बी सी का, जो बी एन है वो क्या है, जैसे कि जब जब भी लंब डाला जाता है तो सामने वाली भुजा क्या है दो भागों में बढ़ जाती है, तो बी एन का मान क्या जो होगा आधा होगा किसका, बी सी का, यानी पूरे बी सी का क्या है बी एन क्या है आधा भाग है। तो ठीक है, क्योंकि कारण क्या है कि एन क्या है लंब है बी सी पर, और ये हमने कैसे लिखा है तो रचना से लिखा है। कैसे लिखा है रचना से, इसको मान लेते हैं समीकरण दो मान लेते हैं, ठीक है। साथ में हम जान रहे हैं कि डी एन, और ये जो डी एन का जो पार्ट है, यानी ये जो डी एन है तो डी एन का मान कैसे निकलेगा कि यदि हम क्या है कि पूरे बी एन में यदि हम बी डी घटा दें, देखिए ये जो कैसे क्या है, यहाँ पर बी एन है, इसके बीच में डी आ रहा है, ये कुछ ऐसा है। तो यदि हम पूरे बी एन में यदि हम बी डी इस पूरे में इतना घटा दें तो ये पार्ट निकल जाएगा ना। तो इसी प्रकार क्या है, B N minus B D लिखा हमने, ठीक है। और डी एन बराबर, देखिए बी एन का मान यहाँ हमने क्या लिखा है, आधा बी सी, और बी डी का मान क्या है, तिहाई बी सी, हो गया ना। अब क्या है, भिन्न का जोड़ घटाव जो हमको आता है वो हम करेंगे यहाँ पर। तो चलिए लसा कितना निकलेगा, छः निकलेगा। तो इधर क्या हो जाएगा आपका, थ्री बी सी, इधर तीन दूनी छः यानी टू बी सी हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा, डी एन बराबर तीन में से दो बी सी गया तो एक बी सी बटा सिक्स बचेगा, ठीक है। इतना हम क्या है कि हमने इतना जान लिया। अब क्या है कि इस हम देखिए हमारा डी एन का मान निकल गया, डी एन का मान क्या है हमारा, ये निकल चुका है। अब आगे जो प्रश्न में हम करेंगे वो हमें करना है। यहाँ लिखेंगे कि समकोण त्रिभुज क्या है, समकोण त्रिभुज आपका चलेंगे ए डी एन में। समकोण त्रिभुज की बात आ रही है तो पाइथागोरस प्रमेय को हम कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है। क्या लिखेंगे क्या, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। हम चल रहे हैं यहाँ पर क्या, आप ध्यान से फिगर में देखिए, ए डी एन यानी छोटा वाला जो त्रिभुज था जिसका की मान डी एन का भी हमने जस्ट निकाला, हम उसमें चलेंगे। तो यहाँ हो जाएगा किसका कर्ण जो है ए डी है, तो ए डी का स्क्वायर बराबर ए एन का स्क्वायर प्लस डी एन का स्क्वायर, ठीक है। इतना हम चलेंगे। अब देखिए हमको इसमें क्या है कि निकालना है ए एन का मान, तो ए एन का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ए डी का स्क्वायर और माइनस डी एन का स्क्वायर, ठीक है। यानी ए एन को इधर ले आए, ए डी को इधर लेके चले गए। अब इसको मान लेते हैं हम समीकरण तीन, ठीक है। वही फिगर क्या हम यहाँ पर भी सेम बना लेते हैं, क्योंकि यहाँ क्या हमें ज़रूरत पड़ेगी। चलिए फिगर बना लेते हैं। ये है ए एन, ये था आपका सी बी है और ये आपका डी है। चलिए फिगर हमारा बन गया। अब क्या है कि हम चलेंगे आगे में। चलिए क्या हम लिखते हैं समकोण त्रिभुज, क्या है समकोण त्रिभुज। हम चलते हैं ए बी एन में, किसमें चलते हैं, ए बी एन, क्योंकि क्या डी एन का मान निकाला हुआ है तो बी डी का मान निकालने में हमको कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए तो क्या है यहाँ पर लिखेंगे ए बी का स्क्वायर, जो क्या है ए बी कर्ण है ना, तो क्या हो जाएगा आपका ए एन का स्क्वायर, ए एन ये लंब हो जाएगा प्लस आधार क्या है आपका बी एन है, ठीक है, ए बी एन में बी एन हो जाएगा ना, तो यहाँ पर हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर, देखिए ए एन का मान हमने अभी जस्ट निकाला है, कितना निकाला है, ए डी का स्क्वायर माइनस डी एन का स्क्वायर प्लस बी एन का स्क्वायर, ठीक है, तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर माइनस डी एन का मान हमने जस्ट अभी ऊपर निकाला था कितना, बी सी बटा सिक्स का whole square plus B N का भी मान हमने ऊपर निकाला था कितना, एक बटा टू बी सी। चलिए अब तो हमारा सारा मान आराम से निकल जाएगा, जो भी प्रूव करना है वो हमारा इसी में आ जाएगा। तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर बराबर बी सी का स्क्वायर, छः का स्क्वायर कितना, छत्तीस प्लस बी सी, देखिए वो एक गुना बी सी तो बी सी बटा टू, ठीक है, दो का स्क्वायर चार, बी सी का स्क्वायर हो जाएगा। चलिए तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर माइनस छत्तीस और चार का लस कितना होता है, छत्तीस होता है, छत्तीस से कहें छत्तीस, तो ये बी सी का स्क्वायर प्लस चार नंबर छत्तीस, तो कितना हो जाएगा नाइन बी सी का स्क्वायर। यहाँ पर हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर, देखिए नौ में से एक बी सी गया कितना, प्लस आठ बी सी का स्क्वायर बटा छत्तीस, देखिए दो चार दूनी आठ, चार नंबर छत्तीस हो जाएगा ना। चलिए तो यहाँ हम ऐसे मतलब इसको आगे लिख सकते हैं कि ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का square plus two B C का स्क्वायर बटा कितना, नौ, ठीक है। चलिए तो ये अब क्या इसका एलसीएम हम निकालते हैं, तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर नाइन, ये पूरा निकलेगा तो ये इधर गुना होगा ना, इसके नीचे कुछ नहीं, तो ए डी का square plus two B C का स्क्वायर, ये नौ तो इधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा नाइन ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का square plus two B C का स्क्वायर, ठीक है। हमको यहाँ पर सॉरी यहाँ पर इसमें भी तो नाइन जाएगा ना, तो ये भी कितना हो जाएगा नाइन, चलिए तो ये हो जाएगा नाइन। चलिए अब क्या है कि देखिए कि समकोण समबाहु त्रिभुज क्या जो होता है कि प्रत्येक भुजा बराबर, याद रखिए समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा बराबर, तो जो बीसी का जो मान होगा वो ए बी के भी बराबर और ए सी के भी बराबर। तो क्या है कि बीसी का जो मान होगा वो ए बी के ही बराबर होगा, तो इसको इधर लेके चले आए तो हो जाएगा नाइन ए बी का स्क्वायर माइनस क्या है बी सी का मान यदि हम चेंज कर दें ए बी में तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर नाइन ए डी का स्क्वायर, ठीक है। चलिए तो याद रखना अब क्या है कि कितना हो जाएगा? सेवन ए बी का स्क्वायर बराबर नाइन ए डी का स्क्वायर। हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि चूंकि ए बी बराबर ए बी का मान जो है बी सी के बराबर है और क्या है ए सी के बराबर, इसके लिए हमने क्या है इसको मान चेंज किया है। इसको अगर सही कर लें तो हो जाएगा नाइन ए डी का स्क्वायर बराबर सेवन ए बी का स्क्वायर। यही चीज़ क्या करना था आपको, प्रूव्ड करना था। तो ये चीज़ आपको क्या है, प्रूव्ड हो गया। और याद रखना है कि समबाहु त्रिभुज की क्या होती है, प्रत्येक भुजा आपस में बराबर हो गया। चलिए इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है कि किसी समबाहु त्रिभुज, ठीक है, एक समबाहु त्रिभुज की बात की गई थी, क्या एक समबाहु त्रिभुज हम ले लेते हैं जिसका नाम क्या है, हम रखते हैं ए बी सी, ठीक है। कहता है जिसकी एक भुजा के वर्ग का तिगुना उसके एक शीर्ष लंब, एक शीर्ष लंब की बात की गई है, यानी एक लंब खींचा गया है जिसका नाम हम रखते हैं डी, ठीक है, एक लंब है डी। कहता है कि चार गुने के क्या है वर्ग उस चार गुने के बराबर होता है। चलिए इतना क्या है आपको सिद्ध करना है, ठीक है। चलिए तो प्रश्न क्या है, जिसके हिसाब जो कहता है उसके हिसाब से क्या है कि दिया है कि क्या है कि ए बी सी क्या है कि ये क्या है समबाहु त्रिभुज है। क्या है ए बी सी क्या है, एक समबाहु त्रिभुज है, जिसमें क्या दिया है कि ए डी जो है लंब है बी सी पर, ए डी क्या है लंब है बी सी, ठीक है, इतना क्या है आपका दिया। और सिद्ध क्या करना है, जो सिद्ध करना है उसको क्या है जो लिखना पड़ेगा ना, तो सिद्ध करना है कि क्या है कि ए बी का जो स्क्वायर है, ए बी का जो स्क्वायर है चार गुना है, ठीक है, चार गुना है किसका, ए डी के, यानी शीर्ष लंब का, यानी ये जो इसकी जो भुजाएं हैं इसके शीर्ष लंब से क्या है चार गुना है, ठीक है, यानी याद रखना है आपको। तो प्रमाण देंगे, प्रमाण की जरूरत है तो प्रमाण में हम क्या लिखेंगे, चलेंगे किसी एक त्रिभुज को ले लेते हैं, समकोण त्रिभुज ए बी डी में, आप चाहें तो ए डी सी में भी जा सकते हैं। तो हम लिखेंगे क्या कि ए बी का जो स्क्वायर यानी कर्ण का जो मान होगा वो लंब, लंब और प्लस आधार के मान की क्या है बराबर होगा, ठीक है। तो ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर, देखिए ए डी जो है बी डी जो है बी सी का आधा है, यानी लिख सकते हैं बी सी बटा टू का होल स्क्वायर। चलिए यहाँ हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर बटा चार, ठीक है, चार तो अब सभी में जाएगा तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर बराबर लसा निकालें एलसीएम वगैरह करके तो चार ए डी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, चार जो बचेगा इधर जाएगा तो इधर भी चार क्या हो जाएगा गुना हो जाएगा। तो अब देखिए क्या है कि चार ए बी का स्क्वायर, ठीक है, बी सी क्या है जानते हैं समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा बराबर, तो बी सी का जो मान होगा वो ए बी के बराबर, तो इसको इधर ले आए तो हो जाएगा बी सी का स्क्वायर बराबर क्या चार ए डी का स्क्वायर, ठीक है।
इतना हो गया। और सॉरी देखिए प्रश्न में भूल गया था कि भुजा के वर्ग का तिगुना, सॉरी यहाँ पर प्रश्न में दिया है कि किसी एक भुजा के वर्ग का तिगुना उसके शीर्ष लंब के वर्ग यानी ये तिगुना यानी थ्री ए बी का स्क्वायर बराबर चार ए डी का स्क्वायर, इतना प्रूव करना था। तो देखिए चार में से एक गया कितना, थ्री, इसको अगर मान ले तो हो जाएगा थ्री ए बी का स्क्वायर माइनस क्या है, ये भी तो ए बी का स्क्वायर के मान के बराबर बराबर चार ए डी का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा, सॉरी ये चार है ना, तो चार में से एक ए बी स्क्वायर चला गया कितना, थ्री ए बी का स्क्वायर बराबर चार ए डी का स्क्वायर। यही चीज़ क्या करना था आपको, प्रूव्ड करना था। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सोलह। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में। चलो क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि सही उत्तर चुनिए कि त्रिभुज ए बी सी, एक त्रिभुज क्या है आपका ए बी सी है, कहता है कि जिसमें क्या है कि ए बी का जो मान है, A B C, A B का जो मान है वो दिया है छः रूट तीन, दूसरा दिया है ए सी का मान है बारह और बी सी का मान है छः। तो कहता है कि कोण बी यानी ये जो बी है इसका मान आपको क्या है ज्ञात करना है। हम क्या है कि हम देख लेंगे कि यह इस पर पाइथागोरस प्रमेय लागू होता है कि नहीं। अगर पाइथागोरस प्रमेय होगा तब ये कितना होगा, 90 डिग्री होगा। चलिए तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि सामने वाला जो कोण के सामने का जो कोण होता है, जो भुजा होती है वो क्या होती है, कर्ण होती है। तो यानी बारह का स्क्वायर बराबर छः रूट तीन का स्क्वायर प्लस क्या है, छः का स्क्वायर। देख लेते हैं तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, छः का स्क्वायर छत्तीस दिया, एक सौ आठ प्लस छत्तीस यानी एक सौ चौवालीस बराबर एक सौ चौवालीस, यानी क्या है ये क्या है पाइथागोरस प्रमेय को लागू करता है। इसीलिए क्या है कि एंगल बी का जो मान होगा वो कितना होगा, 90 डिग्री होगा। यानी यही चीज आपको क्या है निकालना था। तो आपका ऑप्शन नंबर सी क्या है आपका सही। इस प्रकार आपका ये चैप्टर हो गया खत्म। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय।